अस्सलाम welcome back with another video. तो आज मैं आपके लिए AdobePhotoshop की क्लास नंबर 11 लेके आया हूँ। तो जिस तरह की पिछली क्लास में हमने जो कि वो रूलर टूल को देखा था, तो आज हमारे पास Note Tool और Count Tool है। नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं यहाँ पे मेरा कैनवास जो कि वो बिल्कुल ब्लैंक है। और फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ से बताता चलूँ कि, अ, लास्ट क्लास में हमने रूलर टूल को देखा था, तो आज हमारे पास जो कि वो Note Tool है। नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं यहाँ पे मेरा कैनवास जो कि वो बिल्कुल ब्लैंक है। और यहाँ से मैं आपको दिखाता चलूँ आई ड्रॉपर टूल में हमारे पास, अ, लास्ट क्लास में रिसेंटली हमने जो कि वो, अ, रूलर टूल को देखा, तो उसके बाद हमारे पास Note Tool और Count Tool जो कि वो है। नाउ, uh, आई प्रेस करेंगे Note Tool आ जाएगा, लेकिन सबसे पहले जो कि है वो आपको मैं एक इमेज दिखाता हूँ। यहाँ पे हमारे पास एक इमेज है जो कि मैंने अपने कैनवास पे रख के रखा हुआ है। और सबसे पहले बताता चलूँ कि Note Tool का काम वही है जिसमें हम जो कि है वो एम एस ऑफिस में, एम एस वर्ड में जो कि है वो एक कमेंट का काम करते थे। तो सिंपल उस कमेंट में हम जो कि वो बता देते थे कि इस टाइम में हमने जो कि वो ये चेंजिंग की, अ, व्हाट एवर जो भी हम लिखते थे उस कमेंट में वही चीज हम जो कि वो, अ, Photoshop में जो कि वो, अ, Note Tool में लिखेंगे। तो सिंपल इसका जनरल पर्पस ये है, हम जो कि वो अपने एक डिजाइनर को, अ, जिस तरह के हम जो कि वो क्लाइंट है, हम अपने डिजाइनर को, अ, Note Tool के जरिए बता देंगे कि फलां जगह पे हमने ये, ये चेंजिंग करवानी है और वो हमें करके, अ, दे देगा। सिंपल यहाँ से मैंने जो कि वो, अ, Note Tool, अ, लिया और यहाँ पे रख के कि मैं एक Note Tool लगा रहा हूँ और, और आप देखेंगे यहाँ पे मेरे पास जो कि वो एक पैनल, अ, खुल गया। सिंपल मैं यहाँ पे जो कि वो, अ, लिखूंगा क्या, तो सिंपल मैं अपने डिजाइन में जो कि वो यहाँ पे कोई भी नेम पास कर सकता हूँ। सिंपल मैंने एसेट्रा लिखा और यहाँ पे मेरे पास जो कि वो इसका लेबल आ गया, मतलब ये किसने लिखा, ऑथर नेम जो कि वो आ जाएगा। तो सिंपल नोट लगाने के बाद आप यहाँ पे डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं जो आप अपने डिजाइनर को देंगे, एज अ क्लाइंट आप अपने डिजाइनर को देंगे और कहेंगे ये डिस्क्रिप्शन के अकॉर्डिंग हमारा, अ, Note Tool पे जहाँ पे आपने लगाया वो वहां पे जो कि वो चेंजिंग कर देगा। तो सिंपल यहाँ पे अब मैंने Note Tool लगाया और डिस्क्रिप्शन में मैं लिखूंगा चेंज द कलर और, अ, मजीद लिखने के लिए मैं लिखूंगा फ्रॉम ऑरेंज टू orange to red. तो सिंपल मैंने यहाँ पे जो कि वो डिस्क्रिप्शन लिखी, या आप इसको कमेंट भी कह सकते हैं, लेकिन Photoshop में हम इसको जो कि वो Note Tool कहेंगे। और सिंपल अगर आपका ये पैनल जो कि वो नहीं आ रहा, आप यहाँ से भी ये पैनल लिख सकते हैं। तो सिंपल मैं दोबारा से बता रहा हूँ, Note Tool जो कि वो हम एज अ कमेंट लिखते हैं। और सिंपल यहाँ पे मैंने जो कि वो Note Tool लगाया। अब जो जिस डिजाइनर को मैं, अ, ये फॉरवर्ड करूंगा एज अ क्लाइंट, अ, ये वो उसे पता चल जाएगा कि यहाँ पे कोई चेंजिंग वगैरह करनी है, और वो इसको सिंपल ओपन करेगा और यहाँ पे उसको, अ, डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी और ऑथर नेम जो कि वो मिल जाएगा और वो इस डिस्क्रिप्शन के अकॉर्डिंग जो कि वो आपको चेंजिंग कर देगा। तो अगर आपने बाहर से चेंजिंग नहीं करवानी, आपने खुद से अपने लिए इसका यूज करना है, तो आप इसमें जो कि वो अपनी मर्जी से चीजें लिख सकते हैं जो आपको इन फ्यूचर जो कि वो याद करवा सकता है, और जो कि वो आपका डिजाइन जो कि है वो, अ, दूसरे लोगों के पास जाएगा तो वो उन्हें, अ, डिस्क्रिप्शन जो कि वो बता सकेगा। तो सिंपल हम अब यहाँ से जो कि वो ऑथर नेम लिख सकते हैं और कलर भी हम इसका चेंज कर सकते हैं। सिंपल मैं यहाँ से थोड़ा सा पर्पल, अ, सी शेड देना चाह रहा हूँ और यहाँ पे हमारे पास शेड आ गई। उसके बाद क्लियर ऑल, अगर हमारे पास ज्यादा सारे Note Tool एक ही इमेज में यूज हुए हुए हैं, सिंपल मैं एक ये Note Tool लगा रहा हूँ और एक ये लगा रहा हूँ, तो सिंपल यहाँ पे क्लियर ऑल पे क्लिक करेंगे और हमारे सारे Note Tool जो कि वो रिमूव हो जाएंगे। और यहाँ से हम जो कि वो फिर से डिस्क्रिप्शन जो कि वो लिख सकते हैं, एक पैनल आ जाएगा। और सबसे पहले बताता चलूं, ये पेंसिल का सिंबल आप देख सकते हैं, अ, Note Tool के ऊपर, इसका मतलब ये Note Tool जो कि वो आपका सिलेक्टेड है। अगर आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपकी पेंसिल का जो कि वो साइन इस पे आ जाएगा और इस पे क्लिक करेंगे आपकी पेंसिल का साइन इस पे आ जाएगा। तो अगर आपने इसकी जो कि वो पोजीशन चेंज करनी है, सिंपल ये यहाँ पे है, आप चाह रहे हैं यहाँ पे आ जाए, तो सिंपल इसको ड्रैग करके आप यहाँ पे कहीं पे भी जो कि वो रख सकते हैं। तो मैं फिर से बता रहा हूँ जो कि वो, अ, Note Tool का काम जो कि वो हमारे पास एज अ कमेंट भी होता है, आप इसका किसी भी तरह यूज कर सकते हैं। आप अपने डिजाइनर को जो कि वो अपना डिजाइन फॉरवर्ड कर सकते हैं और उसको कह सकते हैं कि हमें यहाँ पे चेंजिंग चाहिए और वो उसको चेंज कर देगा, लेकिन जो आपने कमेंट, अ, Note Tool में लिखा होगा। और अगर आपने किसी बाहर से अपना डिजाइन नहीं चेंज करवाना, आप इसको पर्सनली यूज करना चाह रहे हैं, तो सिंपल आप, अ, इसमें कोई भी चीज लिख सकती हैं जो कि आपको, अ, इन फ्यूचर याद करवा सके या आपको बता सके कि यहाँ पे मैंने ये चेंजिंग जो किया वो करनी है। सिंपल ये Note Tool का यहाँ पे ये काम था। उसके बाद हमारे पास Count Tool है, उसके लिए मैं एक दूसरा इमेज जो कि वो ओपन कर रहा हूँ और सिंपल यहाँ पे मेरे पास एक इमेज है, काफी कलर्स इसमें यूज हुए हुए हैं और प्रॉपर्टी यहाँ पे मेरे पास जो कि वो चेंज होगी। सिंपल आप यहाँ पे ग्रुप्स भी बना सकते हैं, ज्यादा सारे जो कि वो, अ, काउंट लगा के आप यहाँ पे ग्रुप्स का जो कि वो नेम भी देख सकते हैं और इसको विजिबल भी कर सकते हैं, हाइड भी कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे फिर से क्लियर का ऑप्शन है, अगर आपने ज़्यादा सारे जो कि वो काउंट लगा दिए हैं और यहाँ पे क्लियर पे क्लिक करेंगे आपके सारे CountTool जो कि वो रिमूव हो जाएंगे। और डिलीट से सिर्फ आपका एक CountTool जो कि वो सिलेक्टेड है वो ही रिमूव होगा। और सिंपल उसके बाद यहाँ से आप जो कि वो कलर्स चेंज कर सकते हैं और सिंपल यहाँ पे आपके पास सारे कलर जो कि वो चेंज हो गए। उसके बाद मार्कर साइज सिंपल आपको मैं जो कि वो जूम इन करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पे जो आपके पास डॉट आ रहा है सिंपल आप उसका जो कि वो साइज इंक्रीज कर सकते हैं। सिंपल मार्कर साइज जो आपका जो कि है वो डॉट है, इसके साथ सिंपल आप यहाँ पे जो कि वो साइज इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे रिस्ट्रिक्शन है, आप एक से लेके जो कि वो दस तक इसको चेंज कर सकते हैं। तो सिंपल मैं यहाँ पे टेन जो कि वो सिलेक्ट कर रहा हूँ और आप देखेंगे आपके जो कि वो मार्कर साइज जो कि वो काफी ज्यादा जो कि वो बढ़ गए हैं। सिंपल फाइव जो कि वो परफेक्ट लग रहा है। तो लेबल साइज भी उसी तरह सिंपल यहाँ पे आप जो कि वो 72 जो कि वो मैक्सिमम एक साइज कर सकते हैं हम। तो सिंपल मैं यहाँ से जो कि वो 19 करूँ और यहाँ पे मेरा साइज जो कि वो 19 आ गया। लेकिन यहाँ पे अगर आप मार्कर साइज पे जो कि वो अपना कर्सर लाएंगे और यहाँ पे इसको क्लिक करके आप राइट की तरफ ड्रैग करेंगे तो आपका साइज जो कि वो इंक्रीज होगा पॉइंट का, और लेफ्ट की तरफ लेके आएंगे तो आपका साइज जो कि वो डिक्रीज होगा। और सिंपल मैं इसको जो कि वो एक एवरेज पे ला रहा हूँ। और उसके बाद और उसके बाद यहाँ पे लेबल साइज पे भी आप उसी तरह एक कर्सर लाएंगे और राइट पे लेके जाएंगे तो आपका साइज जो कि वो इंक्रीज होता जाएगा और लेफ्ट की तरफ लाते जाएंगे तो आपका साइज जो कि वो डिक्रीज होता जाएगा। तो सिंपल अब आपने इसका जो कि वो पर्पस देखना है। सिंपल यहाँ से मैंने CountTool लिया और यहाँ पे जो कि वो येलो कलर पे एक मैं CountTool लगा रहा हूँ और यहाँ से इसका साइज जो कि वो मैं सिंपल जो कि वो रेड करूँ। और यहाँ पे भी एक मेरे पास येलो है, मैं सिंपल इस पे भी जो कि वो एक पॉइंट लगा रहा हूँ, एक पॉइंट यहाँ पे और एक पॉइंट जो कि वो एक काउंट यहाँ पे लग गया। और इसको मैं कह दूंगा जो कि वो ये मेरे पास ग्रुप जो कि है वो वन है। तो सिंपल उसके बाद यहाँ पे मैं जो कि वो एक नया ग्रुप जो कि वो ले रहा हूँ और ये मेरे पास ग्रुप टू आएगा। और सिंपल मैं यहाँ से इसका साइज कलर जो कि वो थोड़ा सा ब्लू से शेड में जो कि वो दे रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे जो कि वो मैं ग्रीन कलर को सिलेक्ट कर रहा हूँ और सिंपल एक मेरे पास यहाँ पे ये लेबल काउंट लग गया और एक काउंट जो कि वो ये मेरे पास लग गया। तो सिंपल आप इसका जो कि वो साइज जो कि वो अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं। तो यहाँ पे पॉइंट जो कि वो समझने वाला ये है, आप अपने डिजाइनर को जो कि वो ये फुटेज जो कि वो पास करेंगे और उसको ऑटोमेटिक पता चल जाएगा कि ये जो येलो कलर है इसको आपने उसने कन्वर्ट करना है रेड कलर में। और सिंपल जहाँ जहाँ पे येलो येलो कलर है उसने जो कि वो रेड कलर में कन्वर्ट करने हैं। तो जहाँ जहाँ पे ग्रीन कलर है उसको उसने जो कि वो ग्रीन कलर से जो कि वो ब्लू कलर में जो कि वो चेंज करना है। तो सिंपल इस वे में आप उसको बता सकते हैं कि भैया यहाँ पे हमारे पास ये कलर है, इसको इस तरह में जो कि है इस कलर में जो कि है वो चेंज कर दो। तो सिंपल आप वहां पे काउंट लगाएंगे और जहाँ पे आपने उसको एक नोट पास करना है, एक डिस्क्रिप्शन देनी है, एक कमेंट पास करना है, तो वहां पे आप Note Tool लगा सकते हैं। तो सिंपल ये आप किसी दूसरे पर्सन के लिए भी यूज कर सकते हैं और सिंपल इसको एज अ पर्सनल भी यूज कर सकते हैं। तो ये छोटी सी क्लास थी, तो काफी इंपॉर्टेंट टूल थे। उसके बाद हमारे पास हीलिंग टूल्स आएंगे। तो आई होप आपको ये क्लास पसंद आई। पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करें जिस चीज की आपको नहीं समझ आती तो वो मैं आपको बताऊंगा। तो मिलता हूं मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.